अध्याय 21 वैश्वीकरण।
बच्चों, आप मार्केट तो जाते ही होंगे। जब आप मार्केट से कोई सामान खरीदते हैं तो आप उसके बारे में क्या-क्या जानना चाहते हैं? यही ना कि उसकी कीमत क्या है या वो किस ब्रांड का है। अच्छा, आप ये भी तो गौर करते होंगे ना कि वो किस देश में बना है। आज मैं भी मार्केट गई थी, मैंने कुछ सामान खरीदा। ये रूम स्प्रे, देखते हैं ये किस देश में बना है। इसमें लिखा है मेड इन इंडिया। अच्छा, तो ये हमारे देश में ही बना हुआ है। और मैंने ये कंपास बॉक्स खरीदा, देखते हैं ये किस देश में बना है। ओह, इसमें तो किसी दूसरे देश का नाम लिखा हुआ है। मतलब हम उन वस्तुओं का भी प्रयोग कर रहे हैं जो दूसरे देशों में बनी हुई है। तो फिर ये कंपास बॉक्स हमारे देश में कैसे आया? सोचिए। तो बच्चों, आपने देखा कि हम केवल उन्हीं वस्तुओं का प्रयोग नहीं कर रहे हैं जो हमारे देश में बनी हैं, बल्कि हम कई उन वस्तुओं का प्रयोग भी कर रहे हैं जो दूसरे देशों में बनी हैं। यही नहीं, हमारे देश के युवा वर्ग विदेशों में नौकरी कर रहे हैं। तो ऐसे कई कारण हैं जिनके कारण विश्व के सभी देश एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। यही वैश्वीकरण यानी कि ग्लोबलाइजेशन कहलाता है।
टीवी के माध्यम से आप विश्व भर में हो रही गतिविधियों व घटनाओं का सीधे त्वरित प्रसारण देख पाते हैं। आजकल तो इंटरनेट के ज़रिए दुनिया भर की चीज़ों के बारे में तुरंत पता चल जाता है। दूसरा, हमारे खान पान में कुछ दूसरे देशों के व्यंजनों का समावेश होने लगा है, जैसे पिज्ज़ा, बर्गर, नूडल्स, चाउमीन आदि। हम इन खाद्य पदार्थों के विज्ञापन टीवी पर देखते हैं। बहुत से देशों के मरीज़ इलाज के लिए भारत आते हैं, क्योंकि अन्य देशों की अपेक्षा हमारे यहाँ तुलनात्मक रूप से बेहतर और सस्ता इलाज संभव है। विद्यार्थी अपनी पढ़ाई के सिलसिले में दूसरे देशों की शिक्षा संस्थानों या विश्वविद्यालयों में अध्ययन हेतु आना जाना करते हैं। एक अनुमान के मुताबिक पढ़ाई के लिए भारत से प्रतिवर्ष विदेश जाने वाले विद्यार्थियों की संख्या ढाई से तीन लाख बताई जाती है। लोग पर्यटन के सिलसिले में विभिन्न यात्राएँ करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि बस्तर का चित्रकूट जलप्रपात इतना रमणीक है कि वहाँ अक्सर विदेशी पर्यटकों का आना जाना लगा रहता है।
कुटुमसर के गुफा, कवर्धा का भोरमदेव मंदिर आदि ऐसे दर्शनीय स्थल हैं जहाँ लोगों का आना जाना लगा रहता है। इसी प्रकार हमारे देश के लोग पर्यटन के सिलसिले में इंडोनेशिया, मलाया, थाईलैंड आदि देशों की यात्राएँ करते हैं। विगत कुछ वर्षों में लोगों में अंग्रेजी भाषा सीखने की इच्छा काफ़ी बढ़ी है, क्योंकि ज़्यादातर नौकरियाँ ऐसी होती हैं जिनके प्राप्त करने के लिए अंग्रेजी भाषा पर पकड़ होना आवश्यक माना जाता है। अतः लोग सोचते हैं कि यदि वे अंग्रेजी भाषा सीख लेंगे तो उन्हें नौकरी हासिल हो जाएगी। इसी अपेक्षा में वे अन्य कई भाषाएँ जैसे चीनी आदि भी सीख रहे हैं। इसके अलावा आपने कुछ विदेशी संगीत भी सुना होगा जो युवाओं में अधिक लोकप्रिय है। क्या आपने कभी कोई विदेशी फ़िल्म देखी है?